स्वागत है आपके अपने YouTube channel India Study Learn में। अगर आपने भी national scholarship portal के द्वारा ninth, tenth, twelfth, BA, BSc, BCom किसी से भी अगर आपने scholarship के लिए फॉर्म ऑनलाइन आवेदन किया है तो उन सभी छात्र छात्राओं का national scholarship वाला जो पैसा है वो मिलना शुरू हो गया है। जी हाँ, बिल्कुल आप सही सुन पा रहे हैं। वीडियो के अंत तक बने रहे, हम आपको प्रूफ के साथ दिखाएंगे। साथ ही साथ आपको ये भी बताएंगे कि अगर आपका national scholarship वाला जो पैसा नहीं आ पाता है तो उनके लिए आपको क्या करना होगा, इसी के बारे में पूरी डिटेल के साथ बताने वाले हैं। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए। उससे पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो नीचे दिए हुए लाल रंग वाले सब्सक्राइब वाले बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसे ही scholarship से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन सबसे पहले पाने के लिए। तो चलिए आपको फटाफट बताते हैं। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं पीएफएमएस के द्वारा ये पेमेंट चेक किया गया है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं आज ही का डेट है, मैं आपको दिखा पा रहा हूँ तीन छः दो हज़ार बीस और फाइनली देख पा रहे हैं आज जो है 3 जून 2020 है, आज ही की तिथि है। और यहाँ पे देख पा रहे हैं इनकी जो अमाउंट है वो देखिए आ चुके हैं। इन्होंने देखिए प्री मैट्रिक scholarship के लिए इन्होंने फॉर्म भरा था और फाइनली देखिए इनका जो अमाउंट है वो देखिए आ चुका है। मैं आपको दिखा पा रहा हूं दस हजार सात सौ रुपये देखिए इनका आ चुका है, जो कि फिलहाल अभी इनका अंडर प्रोसेसिंग बता रहा है। और इनका यहाँ पे देख पा रहे हैं इनके खाते का आखिरी जो नंबर है उन्नीस बीस है। तो देख पा रहे हैं इस तरीके से इन स्टूडेंट का जो पैसा है वो national scholarship वाला जो पैसा है वो आना शुरू हो गया है। चलिए मैं आपको और भी स्टूडेंटों का दिखाते हैं। मैं आपको दिखा पा रहा हूं दूसरे स्टूडेंट का, और इनका देखिए आखिरी जो अकाउंट नंबर है वो देखिए बयालीस उनचालीस है, देख पा रहे हैं। और इन्होंने भी देख पा रहे हैं इन्होंने प्री मैट्रिक के लिए इन्होंने scholarship के लिए फॉर्म भरा था और यहाँ पे देखिए इनकी भी जो अमाउंट है वो देखिए आ चुका है, देख पा रहे हैं दस हजार सात सौ रुपये इनकी भी आई है। और इनका जो पेमेंट स्टेटस है जो कि देख पा रहे हैं यहाँ पे सक्सेस है, इनके अकाउंट में जो है जा चुका है। अगर आपको ऐसा दिखता है स्टेटस पेमेंट सक्सेस तो समझिए आपका जो अमाउंट है वो आपके बैंक खाते में जा चुका है। अंडर प्रोसेसिंग बता रहा है तो आपको मैक्सिमम सात दिन तक वेट करना, आपका जो अमाउंट है वो आपके खाते तक पहुंच जाएगा। देख पा रहे आज ही की तिथि यहाँ पे देख पा रहे तीन छह दो हजार बीस की इनकी भी जो अमाउंट है वो जा चुकी है। चलिए हम आपको और भी स्टूडेंट का दिखाते हैं। मैं आपको देख पा रहे तीसरे स्टूडेंट का दिखा पा रहा हूं, इनका देखिए अकाउंट जो नंबर वो देख पा रहे लास्ट में डबल जीरो और उनके बाद फाइव सिक्स है। इन्होंने भी यहाँ पे देख पा रहे हैं post matric scholarship के लिए इन्होंने आवेदन दिया था, देख पा रहे हैं। और इनकी भी देखिए अमाउंट जो है वो देखिए भेज दी गई है पीएफएमएस पर, नौ हजार तीन सौ रुपये इनका अमाउंट जो है पीएफएमएस पर यहाँ पे शो हो रहा है। और इनका स्टेटस देख पा रहे हैं इनका भी अभी under processing with payment back step से बताया जा रहा है। तो ठीक है, सात दिन आप लोग वेट कीजिए, आपका जो अमाउंट है वो आपके खाते तक जो है पहुंच जाएगा। इनका भी देख पा रहे आज ही चेक किया गया, देख पा रहे तीन छह दो हजार बीस को देख पा रहे इनका जो स्टेटस है वो शो हो रहा है। सो इस तरीके से आप लोग जो है जल्दी से चेक कीजिए और हमें कमेंट करके बताइए कि किन किन स्टूडेंट का जो अमाउंट है वो पीएफएमएस पर भेजा गया है। जिन भी छात्र छात्राओं का पीएफएमएस पर पेमेंट शो नहीं हो रहा है, नो रिकॉर्ड फॉर्म बता रहा है, तो वैसे छात्र जो है घबराए नहीं, आपका भी जो पैसा है वो कुछ ही दिनों के अंदर जो है आपका भी आ जाएगा। क्योंकि nsp scholarship का जो पैसा यानी कि national scholarship का जो पैसा है वो भेजने की जो कोई भी समय सीमा नहीं होती है। आपका जो अमाउंट है वो कभी भी आ सकता है। जैसे जैसे आपका फॉर्म वेरीफाई होता जाएगा वैसे वैसे जो आपका अमाउंट जो है पीएफएमएस पर जो है भेज दिया जाएगा। इससे रिलेटेड हमने nsp अधिकारी से बात भी की है। अगर आपको कंफर्म होना है कि आपका पेमेंट यानी कि national scholarship वाला जो पैसा है वो कब आपके खाते तक पहुंचेगा, तो उससे रिलेटेड हमने एक वीडियो पहले ही बना रखा है, वो वाली वीडियो आप जल्दी से देख लीजिए। वीडियो का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, नीचे आप क्लिक कीजिए, वहां पे वीडियो मिलेगा, उसको प्ले करके आप अच्छे से समझ लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि आपका जो अमाउंट है national scholarship वाला वो कब आपके खाते में आ जाएगा। सो इस तरीके तक आप लोगों तक एक छोटी सी इंफॉर्मेशन पहुंचानी थी। वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा। मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।